हाई गैस गूड मॉनिंग कैसे आप सब आई हो कि आप सब बहुत अच्छे होंगे स्वागत हमारे चनल रेखासंजे ब्लॉग में और गैस सुबा का डाइम है और मैं नास्ता बना रहे हूं मिस्टर कुमार के लिए और मिस्टर कुमार सो रहे है तो देखिए गैस कल जो है तो यहां पर साइजन और आलो को फ्राइ कर लिए हैं और इधर देखिए मसाला भून रहे हैं और इधर भीस में ज्यादा साइजन बना रही है क्योंकि साइजन अभी जब तक मिल रहा है तब तक बनाएंगे क्योंकि ज्यादा दिन मिलता नहीं और साइजन बहुत अच् की यहाम पासाइजन पर अषंट का रख दिआ हैं और इधे मासाला drives घाता है तो तो यह टाइम भी लगता है सरसो को मसाला बुनने में तो इसे बुन रहा है और बुना जाएगा तो इसे फ्राइ भी कर लिए हैं और हलका सा इसको साइजन को उबाल भी लिए थे हलका सा क्योंकि उबाल लेने से यह होता है कि इसका जितना भी हिरैना टैप का लगता है जैसे मतलब यह हरा हरा होता है न तो इसके वज़र से इसको हलका से उबाल लिए थे नमक डाल के और इसका हर्याना पन निकल गया आप फिर इसे फ्राइ कर लिए थे और यहां पे देखिए मसला भूटे अभी मसला भूनने में टाइम लेगा अभी मैं जारी हूं अभी जारी हूं गुनने और आटा गुन कर फिर बनाओंगी रोटी और मिस्टर कुमार भी सो रहे हैं और मिस्टर कुमार उठेंगे तो अपना डियूटे के लिए तब तक आप मैं बना लेती हूं तो चलिए गई आप लोग वीडियो पर बने रहे हैं तो गाइस देखिए यहां पे सजना के सबजी बनके तयार हो गया है यह देखिए अब चलती हूं रोटी बनाने तो रोटी बना के तो आप लोग से मिलते हैं तो काईज दिए मिस्टर कुमार उपीस जाने के लिए एक दम तयार हो गया है पूरा अचिकर और देखिए अपना फैबरेट सब गची कैसा है कैसा लगरा सैंचे संडेग एक चलक मलें खालें जालदी हमको कच आई है इस लेग रहा है क्यों बूश रहा है पीला ला स्टो अचारती की लाय थे ना तो आई था तो देखे गाइज मिस्टर कुमार तैयार हो चुके हैं एकदम रेडी हैं और फिस जाने के लिए तो चलिए ये खाना खा लेते हैं तो फिर मिलते हैं थोड़े देर में कुमार छले गया थे और लंच नहीं ले जाएंगे तो बस नास्था करे चले घया थे और मैं सो गई थी बहुत नींद टैप लग रहा तो थे और उठी हूंत देखें वहां हो पर मंदिर में दिया जला देएं हूं किनारा यह देखिये क्युक्कि यह सिल्क का सारी ना तो इसका जो किनारा नुस्ता दागा निकल रहा है इसका ना दागा निकल रहा है तो मैं सोची बहुत दिन से रखा हुआ था और मुझे याद भी नहीं था तो तो आज में अल्मीरा खोलिए तो look. च要ड था तो मैं सुचिकी सिल्व देती हूं और पहले सि दूंगी तोनों का किना माधा है तुन्हों साइड का- फिर उसके बाद फॉल लगाऊंगी इस में और देखें मैं बलाव सिलवा लेती टेलर में ही। टेलर में सिल्वाई थी की concerns का ना तो फिनिसिंग नहीं आता लाउज थोड़े से डीजाइन में से लवाए थे यह देखिए यह पीछे का है देखिए यह पीछे का गला है और यह देखिए डीजाइन डलवाई थी मैं बर्फी वाला डीजाइन है तो यह पीछे का और बाजु भी देखिए बाजु इस टैप का है और आग यह डोई लग तो मैं डोरी वैसे भी नहीं रखूंगी एक डोरी बस जायंट वाला रखूंगी और आगे मैं प्रींस कट सिलवाई एक पर मैं खुद से सिली थी प्रींस कट तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था लेकिन फ्रीसिंग नहीं आया था देखिए यह प्रींस कट बिलाऊ तो इसलिए प्रिंस कट है तो मैं ब्लाव सिलवा ली थी और साड़ी आसा ही बहुत इन सो पड़ा हुआ था मैं ठंडी के टाई में ली थी जनुरी जनुरी में साइद ली थी तो रखा हुआ था और मैं भूल गई थी कि इसे साड़ी को किनारा सिना है और फाल भी लगाना है तो फाल में लगा लूँगी परे किनारा सिलोंगे क्योंकि इसका धागा निकल रहा है और इधर देखें यहां पे में लगाई मसीन मसीन बहुत दिन से मसीन नहीं चल रहा था तो इसमें थोड़ा-वाज या रहा है एक भी सिल ने तो ठीक है कुस थोड़ा सा सिल लेते दो फिर आपक सुमेटेरी तो हैसिते हैं तो काइस देखी आपे पब अर्बनाने जा रहा है और किस इस चीज करें फोरा खाते हैं अप्लोब सिख़्ूटा साट खीचा तो देखे लग राया आलू के तरहнее चोटा चटा मिर्ची मिर्ची इसाथ मु आपया है और यहाँ पी यह देखें भैंडी भैंडी स्रुचेस फाड़ कट कर दियें कि ताकि अच्छा से मतलब गोल भी बनता है लेकिन आज थोड़ा से चूट-चूटा होगा वैसे नारम ही होता है और यहां वे देखिए टमाटर है टमाटर का भी मिस्टर कुमार का बहुत पसंद है तो इता सारा यह है और यहां पर मैं बेशन को गोल के रखी ह क्योंकि आज थोड़ा पारिज भी हो रहा था तो मिस्टर कुमार आ रहा है थे रास्ते में तो बोले हैं कि पकोड़ा बनाने लिए तो इसलिए हमाने सारा कुछ कर लोग और बना लेते हैं गाइस तो आप लोग को दिखाएंगे गाइस देखिए पकोड़ा एक maximring के तयार हो गया है और हम लोग खा भी लिए हम लोग कहा भी लिए है क्योंकि जब पकोड़ा बनता है तो हम लोग से रहा नहीं चीलता है जीला झाहे, रहा नचाहे, बही हम लोग कहीं साफ है तो अभी हम लोग खाना है जनाहे हो ताहिए है जना के सबची है सबलस्तामांगी डिन शावल टो ते मे भाग्रा ना का शाबड़ा है यह मेर्ची लग रहा है यह मोटा व्लों मिर्ची है क्या तो मेर्ची और भेंडी पता ही नहीं चल रहा है लेकिन हमको लग रहा है मोटा है यह मेर्ची है और यह जो छोटा-छोटा है ना यह बेंडी है और यह देखिए यह जो छोटा-छोटा है ना यह घिया का है लोकी का ह इदर बैदन को गया है और देखिए यह लग रहा है कि आलू का लेके नालू का है नहीं आलू का नहीं बनाई थी मैं यह सब घीया का है एकदम छोटा सा खी चाहिए था इसको उबाले भी नहीं है ऐसे ही एकदम नरम सॉफ्ट हुआ है तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं अभी खा लेते हैं अभी चाप खाना बना रहा है अभी तो आम लोग पकोड़ा खाएं तो उस देर में खाएंगे और वीडियो को लाइक सस्क्राइब और सेयर कीजिएगा और बताएगा कि यह पकोड़ा आप लोग खाए हैं ऐसा पकोड़ा कि नहीं टमाटर का घीया का पैगन का भेंडी का और मिट्शे का तो ठीक है गाइस फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए गुद नाइट